नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है shraddha ASTRO-JYOTISH में। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं श्रीमद भगवद गीता अध्याय एक श्लोक 32। यह श्लोक उन व्यक्तियों को धारण करना चाहिए, इसका अर्थ समझना चाहिए जो कभी कर्म और संन्यास योग में फंसने में आते हैं। ऐसा ऐसा लगता है कि आ, सबको सब कुछ त्याग दें या अपना कर्म करते रहें। कभी ऐसा मन में विचार आ सकता है, एक एक फौजी के मन में भी ऐसा विचार आ सकता है कि भाई सर्वोपरि तो मोक्ष है, सब चीज़ को त्यागना ही कहा गया है ग्रंथों में। अब मेरा कर्म ऐसा है, मैं देश की रक्षा के लिए यहाँ खड़ा हूँ और मुझे किसी को मारना भी पड़ सकता है ज़रूरत के समय राष्ट्र की रक्षा के लिए, तो मैं उनको मारकर तो एक प्रकार से उसके मन में आ सकता है विचार कि पाप तो नहीं कर रहा हूँ। इसी प्रकार की एक दुविधा अर्जुन के मन में भी, जिसका उत्तर आगे चलकर मिल जाता है। तो उस प्रकार के जातकों को बत्तीसवें श्लोक को अच्छे से समझना चाहिए। वहां पर अर्जुन की मनोस्थिति क्या कहती है कृष्ण को? अर्जुन कहते हैं, हे कृष्ण, मैं ना तो विजय चाहता हूं, मतलब वो ये अच्छी बात है एक एक, एक फौजी के लिए, या हम अगर हम कर्मयोगी हैं, हमें उसके कर्म फल की इच्छा नहीं करनी है, लेकिन अगर कर्म फल की इच्छा नहीं है और हम कर्म को भी त्याग दें, वो ठीक नहीं है। आपको कर्म फल की इच्छा नहीं करनी है, लेकिन ऐसा नहीं कि कर्म भी त्याग दें आप, ये तो भगवद गीता नहीं कहती है। तो मैं ना तो विजय चाहता हूं, मतलब अब अर्जुन बता रहे हैं बड़ी समझदारी से, ना मैं राज्य चाहता हूं ना ही सुखों को ही। हे गोविंद, हमें ऐसे राज्य से क्या प्रयोजन है, ऐसे राज्य से या ऐसे भोगों से जो हमें युद्ध के बाद मिलने वाले हैं, जीवन में इन सब चीज क्या लाभ है? मतलब जब हमारे कुटुंबी स्नेही जन, हमारे गुरुओं वो नहीं रहेंगे तो इन भोगों का हम करेंगे क्या? ये बात तो उसकी बहुत अच्छी, सभी को ऐसा लगता है, क्योंकि अर्जुन को हम क्या मान रहे हैं, अपने आप को ही अर्जुन मान रहे हैं। लेकिन इस भावना से हम क्या अपने कर्म से पीछे हट जाएंगे, वो गलत है। अकर्म करना है लेकिन नहीं करना ऐसा नहीं है, उससे बच नहीं सकते हैं। अगर सन्यास भी कोई व्यक्ति ले लेता है, जैसे अभी अर्जुन अभी सन्यास योग जैसी बात दिखाई देंगी, भी सन्यास की तरफ अग्रसर हो गया है, तो क्या लगता है वो सन्यासी बन जाएगा तभी भी उसको कर्म नहीं करना पड़ेगा? कर्म तो उसको तभी भी करना पड़ेगा। तो कहते हैं ना करने की अपेक्षा करना ही श्रेष्ठ कर बताया गया है।
वो बोल रहा है कि भाई मुझे ये सब कामना ही नहीं, ये तो बहुत अच्छी बात है। आप सभी को यहां से एक बात सीखनी चाहिए कि एक अच्छा योद्धा जो है, हमारे जीवन के युद्ध में भी हम जब भी कोई कर्म करते हैं तो विजय की चाहत के लिए नहीं करना है, फिर भी पूरी लगन से करना है। कितनी अच्छी बात। मैं ना तो विजय चाहता हूं, मतलब अगर मैं कोई योद्धा हूं, जीवन में जीवन युद्ध में अपने खड़ग लेकर तत्पर हूं जीवन युद्ध को जीतने के लिए, तब भी ऐसा बताया गया है कि विजय की कामना ऐसा नहीं कि भाई आ, मुझे इच्छा रखनी कि मुझे विजय मिल जाएगी, आपका कर्म पर अधिकार, लेकिन इच्छा नहीं है इसका मतलब त्याग दो युद्ध को, ऐसा नहीं बताया गया। मैं ना तो विजय चाहता हूं और ना राज्य ना सुख, यह बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसके लिए मैं कुछ कर्म नहीं करूंगा, मैं सुख नहीं चाहता हूं, लेकिन मैं क्या आविष्कार नहीं करूंगा। जैसे वैज्ञानिक की मनोस्थिति क्या है कि देखिए मैं आविष्कार करने वाला हूं, मैं ऐसे ऐसी नई नई चीजें खोजूंगा। कई दफा ये माइंड में आ सकता है भाई हम तो अपने जीवन को ऐसे मशीनी युग में किस दिशा में लेकर जा रहे हैं, तो क्या आविष्कार ना करें? आविष्कार तो करना ही है, लेकिन उसके आविष्कार के बाद उससे जो सुख मिलता है उसका आप चाहें तो उपभोग ना करें, और करें भी तो मन को उसमें लिप्त ना करें। यही अकर्म है। वो कर्म कर रहा है फिर भी उसके कर्म फल में वो लिप्त नहीं हो रहा है। कितनी अच्छी बात यहां समझ में आती कि अगर किसी के मन में ये वाली कहीं भावना आ गई, भगवान ने सिर्फ इतना कहा है कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचना, कर्म कर फल की चिंता मत कर। अभी उसको वो गलत समझ में आज अगर किसी को समझ में आ जाता है कि यार जब फल की चिंता ही नहीं करनी है तो कर्म छोड़ो ना, काहे का कर्म करना है, ना तो मुझे विजय चाहिए ना मैं, ये बड़ी अच्छी बात है। ऐसा कई व्यक्तियों के जीवन में ऐसा आ जाता है तो वो एकदम भावावेश में आके संन्यास ले लेते हैं। बाद में जब बहुत आगे निकल जाते हैं तब समझ में आता है। मैं किसी भी प्रकार से संन्यास योग को गलत नहीं बता रहा हूं, लेकिन यह ध्यान रखना है कि जो व्यक्ति बिना समझे उस विषय को, संन्यास योग में भी क्या आपको कर्म करना ही पड़ेगा, उल्टा और ज्यादा व्यवस्थित रूप से करना पड़ेगा। संन्यास का मतलब यहां सिर्फ त्याग से है। जैसे कोई बहुत बढ़िया क्रिकेटर है, वो क्रिकेट से संन्यास ले लेता है। कोई बहुत बढ़िया फौज का अधिकारी है, उसको लगता है कि मैं अभी राष्ट्र की सेवा करूं या मैं मोक्ष की साधना में लग जाऊं, इस समय तो उसका वही कर्म है, वहीं से उसको मोक्ष मिल जाएगा। तो ध्यान रखना है कि ये संन्यास की बात मैं सिर्फ एक सन्यासी की दृष्टि से नहीं कर रहा हूं। संन्यास का मतलब यहां उसको त्यागना, उस कर्म को छोड़ देना है। क्लियर हो गया? तो वो ध्यान रखना है कि मैं ना तो विजय चाहता हूं, ना राज्य चाहता हूं, सुख चाहता हूं, सुख भी नहीं चाहता हूं। इस कारण मुझे क्या करना है फिर, जीत मिले ना मिले, ऐसा नहीं कर सकते हैं। मतलब जीत ना मिले तो इसके लिए क्या युद्ध नहीं करेंगे क्या? युद्ध तो करना ही पड़ेगा, युद्ध करना ही है। तो इसलिए अपने को यह ध्यान रखना है कि यह बहुत अच्छी बात है कि आप इससे मिलने वाले, आविष्कार से मिलने वाले सुखों की कामना नहीं करते हैं, लेकिन आविष्कार ही नहीं करेंगे क्या? ये ठीक नहीं है। तो जो हमने वाक्य हमारे साधारण जीवन में भी इस प्रकार के वाक्य चलते रहते हैं, need is the mother of invention, आवश्यकता आविष्कार की जननी। अब इसको हो सकता है कोई गलत अर्थ में ले जाए, बोलेगा भाई हमें तो भारतीय दर्शन या यही सिखाता है जो शुद्ध वैदिक ज्ञान है, भाई अंततोगत्वा सबका एक ही लक्ष्य है, मुक्त होना, मोक्ष की प्राप्ति। अब जब मुक्ति होना है तो आवश्यकताएं बढ़ानी क्यों है? वो ठीक है आवश्यकताएं बढ़ानी, लेकिन क्या हम इन्वेंशन करना छोड़ देंगे? जब मुझे लगेगा, जब मैं महसूस करूंगा कि ये व्यक्ति की नीड हो सकती है, उसको मैं कितना ज्यादा देवता स्वरूप मानकर मैं उसके लिए विचार कर रहा हूं कि जनमानस को समस्या हो रही है, इसीलिए मैं आविष्कार करने वाला हूं, इसलिए नहीं करने वाला हूं कि मैं उसका उपभोग करूंगा। तो अगर आप भगवत गीता के बत्तीसवें श्लोक का भी गिस्ट निचोड़ समझ लेते हैं तो जीवन में एक बहुत बड़ा विचार अपने को मिल जाता है कि भाई नीड किसके, मतलब नीड वो अपने लिए नहीं कह रहा है, समाज की नीड को समझें आप, आप उसमें लिप्त ना हो, लेकिन इन्वेंशन तो अपने को करना ही है। तो ये वाक्य बिल्कुल सही है, इसमें कोई दोष नहीं है। Need is the mother of invention, हमें आवश्यकता पैदा करनी है, लिप्त नहीं होना है, बस इतना ही है। युद्ध करना है, युद्ध के फल में लिप्त नहीं होना है। तो हमने इस बत्तीसवें श्लोक को आपके सामने रखने का प्रयास किया और आपके सहयोग के लिए पुनः पुनः आप सभी का हृदय से धन्यवाद, साधुवाद, और आपका सहयोग मिलता रहेगा तो हम पूरी भगवत गीता एक एक श्लोक का अर्थ इसी प्रकार से आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। मिलते हैं अगले श्लोक में, तब तक के लिए जय श्री भगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।